मूवी की शुरुआत में हमें एक महल दिखाया जाता है। वहाँ हमें किंग और वफादार सेनापति Bhujanga को दिखाया जाता है। इसके बाद हम लड़के और लड़की को देखते हैं। वह कुछ अपने हाथों में एक थाली में कुछ सोने जैसी चीज लाए होते हैं और वो किंग के पास आकर बोलते हैं कि हमारे किंग ने आपको भेंट भेजी है। जैसे ही वह बोलते हैं तो अपने साथ थाली में सोने जैसी चीज में लाए थे, उसे उछाल देते हैं और फिर वह दोनों किंग पर हमला कर देते हैं। जो थाली में सोने जैसा कुछ था, जैसे ही वह सोने जैसी चीज लोगों पर गिरती है, उनके कपड़ों पर आग लगने लग जाती है और वहां के सैनिक अपने किंग को बचा लेते हैं और उस लड़के को मार देते हैं। उसकी साथी लड़की भाग कर जाने लगती है तो वहां सेनापति Bhujanga का पालतू जानवर उसे पकड़ लेता है और मार देता है। फिर Bhujanga king से बोलता है कि हमें वार की तैयारी करनी चाहिए। यहाँ Suryavanshi दुश्मन पहुंच गए हैं। यह युद्ध का संकेत है। हमें वापस कालकुंडा कंपटीशन करवाना चाहिए, जिसमें हमें महायोद्धा चुनना होगा। और फिर किंग कंपटीशन करवाने के लिए बोल देता है। फिर Bhujanga अपने बाज ईगल से संदेश पहुंचा देता है कि सभी राज्यों से तीन तीन लोगों को कंपटीशन में भाग लेना है। फिर सीन चेंज होता है। फिर हमें एक सिटी को दिखाया जाता है। वहाँ कुछ औरतें की लाइन लगी होती है जो पानी भरने के लिए होती है। वहाँ एक सिपाही आकर बोलता है कि पानी कल मिलेगा। अब फिर वहाँ सब चले जाते हैं। वहाँ चुपके से एक डोंग नाम का व्यक्ति घुस जाता है और पानी भरने लग जाता है। फिर एक सिपाही उसे देख लेता है। फिर वो वहां से भागने लग जाता है और वह भाग रहा होता है। वह लकड़ी के बने पिल्लर के नीचे एक छोटी लड़की खड़ी होती है, उस पर लकड़ियां गिरने लग जाती है। तभी वहां का एक सिपाही सूर्याबली उसे बचा लेता है। फिर डोंग को वहां का एक सिपाही पकड़ लेता है। फिर सिटी का सरदार कंपटीशन के बारे में बताता है और बोलता है कि तीन लोगों को कंपटीशन में भाग लेना है। फिर डोंग की आवाज आती है। वह बोलता है कि मैं जाऊंगा और सरदार से छोड़ने की बोलता है। सरदार बोलता है कि जीतने वाला महायोद्धा बनता है और एक सिपाही और सूर्याबली जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। सरदार उनको भेजने की तैयारी करता है। सरदार डोंग को एक कंगा देता जो उसकी माँ की निशानी होती है। सरदार सूर्याबली को एक भाला देता है जो उसके भाई की निशानी होती है, जो भाला थोड़ा टूटा हुआ होता है। और वह तीनों वहां से रवाना हो जाते हैं, जैसे रेगिस्तान में चल रहे होते हैं और कुछ दूर पहुंचते हैं तो अचानक उनके साथी पर मॉन्स्टर बिच्छू हमला कर देता है, उसे मार देता है और डोंग और सूर्याबली उससे लड़कर बच कर आ जाते हैं। फिर वह दोनों रात को एक जगह आराम करने के लिए रुक जाते हैं और फिर हमें पता चलता है कि वह कंपटीशन में भाग क्यों ले रहे हैं। डोंग अपने पिता के बारे में पता करना चाहता है और सूर्याबली अपने भाई का बदला लेना चाहता है। उसके भाई के मरने की वजह सेनापति Bhujanga था।
इसलिए सूर्याबली कंपटीशन को जीतकर Bhujanga से बदला लेना चाहता है। दूसरे सीन हम देखते हैं, Bhujanga से एक आदमी मिलने आया है। फिर हमें पता चलता है कि Bhujanga नोतन्यान का जासूस है और वह इस कंपटीशन में king को मारना चाहता है। नेक्स्ट सीन में हमें एक लड़की को देखते हैं जो घोड़े पर सवार होकर भाग रही होती है। इसके पीछे दूसरे घुड़सवार पीछे पड़े हुए होते हैं। तभी अचानक धूल भरी हुई तूफान आने लगती है। उससे बचने के लिए सभी छिप जाते हैं और उस लड़की का नाम चुटकी होता है। वो वहां से बच के भाग जाती है। वहां डोंग को नीले कपड़े वाली लड़की नजर आती है। वह फिर दोबारा देखता है तो अचानक गायब हो जाती है। फिर हम देखते हैं यह दोनों फिनिश सिटी में पहुंच जाते हैं, जहां पर दरवाजे पर दो डेड बॉडी लटकी हुई होती है। उनके हाथ के बाजू पर एक टैटू गुदा हुआ होता है जो नॉर्दर्नियान के राज्य की निशानी होती है। इसके बाद हम चुटकी को देखते हैं जो पहले ही यहाँ पहुंच चुकी थी और वह लोग उसे पहचान जाते हैं जो उसका पीछा कर रहे थे। चुटकी के पास आकर बोलते हैं, हमारी चीज लौटा दे जो तूने चुराई थी। चुटकी उन्हें उनकी चीज नहीं लौटाती और उनसे फाइट करने लग जाती है। फिर चुटकी और इनके बीच बहुत लंबी फाइट चलती है। यहाँ दूसरी सिटी का आदमी चुटकी से वह चीज ले लेता है और उन्हें वापस कर देता है, जिसके बाद Bhujanga अपने पालतू जानवर के साथ आता है। इसे देखकर चुटकी छिप जाती है और Bhujanga सबको बोलता है कि कंपटीशन कल स्टार्ट होगा। फिर हम आगे चुटकी को देखते हैं जो कि सूर्याबली की टीम में आना चाहती है और डोंग और सूर्याबली उसे अपनी टीम में रख लेते हैं। अब नेक्स्ट सीन हमें इसके फर्स्ट राउंड को दिखाया जाता है, जहां पर सभी वॉरियर्स को एक चेन में बांधा जाता है और उन्हें ऐसे ही एक जाल को पार करना होगा है जो बहुत सारी चेनों से बना है, जिसे पार करके सबसे पहले जो टीम पहुंचेगी वो अगले राउंड में जाएगी। फिर कंपटीशन स्टार्ट होता है तो वहां सभी वॉरियर्स आपस में फाइट करने लग जाते हैं। एक टीम का पैर चेन में फंस जाता है, तभी टीम का दूसरा मेंबर उसके पैर को काट देता है, जहां तीन टीम नेक्स्ट राउंड में पहुंच जाती है और जो टीम नहीं पहुंच पाई उनके गाल पर लोहे की राड से लूजर का टैटू बना दिया जाता है। फिर हमें दूसरे राउंड को दिखाया जाता है जिसमें ड्रैगन के अंडे को लाना होता है। फिर वहां सभी ड्रैगन की गुफा में पहुंच जाते हैं। वहां अंदर चुटकी एक फूल को हाथ लगा देती है। फूल से कुछ चमकदार चीज निकलती है जो सूर्याबली को लग जाती है और फिर सूर्याबली के शरीर में जहर फैलने लग जाता है। अब सूर्याबली को जहर से बचाने के लिए चुटकी डोंग दवाई लेने जाते हैं। दूसरी टीम को अंडा मिल जाता है और वहां दूसरी टीम एक अजीब जड़ों वाला पेड़ फंस जाती है और जड़ें उन्हें जकड़ लेती है। फिर अंडे को डोंग और चुटकी लेकर भाग जाते हैं और उनके पीछे लंबा ड्रैगन पड़ जाता है और ड्रैगन एक टर्नल में फंस जाता है।
फिर डोंग ड्रैगन के सिर पर पीले रंग का पदार्थ ले लेता है, जो जहर उतारने की दवाई होती है। फिर सूर्याबली को दवाई पिला देते हैं और फिर जहर धीरे धीरे उतरने लग जाता है। फिर वहाँ से तीनों भागने लग जाते हैं तो ड्रैगन आ जाता है। डोंग ड्रैगन से बोलता है कि तुम्हारा अंडा हम लौटा देंगे। फिर ड्रैगन उन्हें जाने देता है तो वहाँ से तीनों निकल आते हैं। फिर वही नीले कपड़ों वाली लड़की उन्हें देख रही होती है। फिर अगले सीन में Bhujanga उनके पास आता है और बोलता है कि अब तुम तीनों को आपस में फाइट करनी होगी, जो एक बचेगा वह साम्राज्य का महायोद्धा बनेगा। तो डोंग और चुटकी बोलती है कि हम सूर्याबली को महायोद्धा चुनते हैं। फिर अचानक उनके सामने नीले कपड़े वाली वही लड़की आ जाती है और वह तीनों को अपने साथ ले जाती है। जहाँ एक घना जंगल होता है, वहाँ डोंग से बोलती है कि अपने हाथ के बाजू अपना रक्त लगाओ। जैसे ही अपने हाथ पर रक्त लगाता है तो उसके हाथ पर रावंश का टैटू दिखता है। तो सूर्याबली नाराज़ होकर वहाँ से चला जाता है और चुटकी उसके पीछे चली जाती है। तो Bhujanga और उसके सैनिक वहाँ आ जाते हैं और चुटकी को पकड़ लेते हैं और वापस सूर्याबली चुटकी को देखने जाता है। वह देखता है कि Bhujanga चुटकी को तड़पा रहा होता है। सूर्याबली Bhujanga से बोलता है, इसे जाने दो, पर Bhujanga चुटकी को मार देता है। फिर डोंग वहाँ पहुँचता है और देखता है कि चुटकी ज़मीन पर पड़ी हुई होती है, उसमें थोड़ी जान बची हुई होती है। डोंग से वह बोलती है कि Bhujanga सूर्याबली को ले गया, उसे बचाओ। फिर चुटकी दम तोड़ देती है। नेक्स्ट सीन में king के सामने सूर्याबली को गद्दार बताया जाता है। फिर Bhujanga king से बोलता है कि इसे मौत की सजा होनी चाहिए। king बोलता है कि मौत की सजा दे दी जाए। जैसे ही सूर्याबली को मारने वाले होते हैं, तभी डोंग वहां पहुंच जाता है और king से बोलता है कि यह मेरे राज्य का गद्दार है, तो मैं इससे मारना चाहता हूँ, तो मुझे इससे फाइट करने का मौका दे। फिर king दोनों को लड़ने का आदेश दे देता है। फिर वह आपस में फाइट कर रहे होते हैं। तभी Bhujanga एक इशारा करता है तो Bhujanga के आदमी सभी पर हमला कर देते हैं। फिर king को सिपाही बचाकर एक कमरे में ले आते हैं। तभी वहां Bhujanga आकर सभी को कमरे में बंद कर देता है। फिर वहां Bhujanga का पालतू जानवर और लड़की की बहुत लंबी फाइट चलती है। तो बाद में दोनों ही मर जाते हैं और Bhujanga पूरे महल में आग लगाकर भागने की तैयारी करने लग जाता है। पूरे महल में आग लग जाती है। king को बहुत मुश्किल से बचा लिया जाता है। फिर सूर्याबली Bhujanga को मार रहा होता है। तभी अचानक सूर्याबली उसे नुकीली चीज में मार देता है और Bhujanga मर जाता है। फिर नेक्स्ट सीन में king सूर्याबली को महायोद्धा का पद देते हैं। फिर सूर्याबली king से बोलता है कि चुटकी का स्टेचू बनाया जाए। डोंग king से बोलता है कि मुझे ड्रैगन का अंडा वापस देना है। तो किंग बोलता है, तुम जा सकते हो। फिर हमें दिखाया जाता है कि चुटकी का स्टेचू बना हुआ है। फिर सूर्याबली डोंग से बोलता है कि जब भी हम मिले दोस्त की तरह ही मिलेंगे। इसी तरह इस मूवी का यहाँ द एंड होता है।